श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ही लेकर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के प्रेणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में आठवी स्थान में रहेंगे इस जगे पर चंद्रमा का होना ठीक नहीं होता है इस समय में आपको कई मामलों में तकलिपे उठानी पड़ सकती है लेकिन कुछ मामलों में सफलता भी इस दिन देखने को मिलेगी चंद्रमा मन के कारक होते है और चंद्रमा के अश्टम भाव में होने से इस दिन आपका मन परेशान रह सकता है चिंतित रह सकता है आप किसी पुरानी उल्जन में उल्जे नजर आओगे इस समय में आप इमोशनली काफी विक्र होगे किसी से भी मनमुटाव बड़ी आसानी से हो सकता है इस समय में आपको लड़ाई जग्डों से बचना होगा फारिवारिक कलकलेश से बचना होगा इसलिए आज आप शान्त रहे और अपने कामों में व्यस्त रहे पैसों का लेंदेन करना इस दिन ठीक नहीं रहेगा लेकिन अचानक से धनप्राप्ति के योग अश्टम भाव आपको दे रहा है इस समय में आपके शत्रू आप पर हावी हो सकते है तो आपको सावधानी बरतनी काफी ज़रूरी रहेगी इस समय में यात्राए भी संबल कर करनी होगी इस समय में सेहत से सम्मंदित परिशाने भी घेर सकती है सिर में दर्द रह सकता है पचन शक्ती कमजोर रहेगी इस समय में अगर बीपी की परिशाने है तो अपना खास ख्याल ज़रूर रखे अपने मेडिकेशन का अच्छे से ध्यान रखे और अपने खाने पिने का ध्यान इस दिन आपके लिए रखना बेहत जरूरी है स्टुडेंट्स के लिए भी ये दीन कुछ खास नहीं रहेगा पढ़ाई में कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाओगे कोई ना कोई रुकावट आपको डिस्टरब्ट कर सकती है आज अगर आप चंदन या केसर का तिलक अपने माठे पर लगाते हो तो आप शान्त रहोगे आपका मन शान्त रहेगा दिन काफी अच्छा जाने की संभावना रहेगी अगर परसनल लाइप की बात करते हैं लव लाइप की बात करते हैं तो लव रिलेशनचीप में आपको इस दिन अपनी बोली पर नियंतरन डखना काफी ज़रूरी रहेगा इस दिन आपको तोल मोल कर बोलना अच्छा रहेगा और एक दूसरी की गलतियों को इस दिन नजर अंदास करे तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस दिन आप कोई बड़ा एहम फैसला ना ले थोड़ा रुख जाये तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस समय में आपको विदेश से धन कमाने का अच्छा मोका मिल सकता है विदेश सेटलमेंट के भी योग अश्टम भाव आपको जरूर देता है दोस्तो इस दिन ओरेंज रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए शुब रहेगा और नो अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगद रशन की तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा